हेलो फ्रेंड, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट 22 कराने वाली हूँ। इस प्रैक्टिस सेट 22 की खास बात यह है कि इसमें मैंने वैसे प्रश्नों को शामिल किया है जो झारखंड की कला और संस्कृति और झारखंड के विद्रोह से संबंधित हैं, और ये उन सारे स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाते हैं जो JPSC और JSSC CGL की तैयारियों में लगे हैं। तो चलिए लेते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है कि डैश गांव में प्राचीन एवं हड़प्पा सभ्यता के पर्याप्त अवशेष मिले हैं जो ऐतिहासिक और पुरातात्विक दृष्टि से अति महत्वपूर्ण हैं। इसमें पूरा पाषाण, नौ पाषाण, ताम्र पाषाण और लौह पाषाण के अवशेष मिले हैं। एक ही स्थान से क्रमबद्ध तरीके से विभिन्न कालखंडों का मिलना भारतीय इतिहास के लिए एक महत्वपूर्ण घटना है। इस गांव में जो भी अवशेष प्राप्त हो रहे हैं वे ये दर्शाते हैं कि इस गांव का इतिहास जो है वो हड़प्पा कालीन सभ्यता से जुड़ा हुआ है। तो उस गांव का नाम बताना है, तो चलिए लेते हैं option number A. Option number A क्या है? तो ये है बिरनकीता। ऑप्शन नंबर बी है कबरा कला। ऑप्शन नंबर सी है लुपुंगुटू। ऑप्शन नंबर डी है थोलकाबाद। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कबरा कला। कबरा कला जो गांव है, यहाँ ये जो गांव है यहाँ से हड़प्पा कालीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हो रहे हैं, जो कि ये बताते हैं कि ये गांव हड़प्पा कालीन सभ्यता से जुड़ा हुआ था। अब हम लोग लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि डोमरी बुरु स्थान निम्न में से किस व्यक्ति से जुड़ा हुआ है, जहाँ पर हजारों लोगों ने जल, जंगल और जमीन को बचाने के लिए अंग्रेजों के विरुद्ध बेरहमी से नरसंहार किया था। तो ये आज का दूसरा प्रश्न है, ये बताना है कि डोमरी बुरु स्थान जो है वो किस व्यक्ति से जुड़ा हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए है Tilka Manjhi, option number B है सिद्धू कान्हू, ऑप्शन नंबर सी है गंगा नारायण और ऑप्शन नंबर डी है बिरसा मुंडा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Birsa Munda. Domri Buru स्थान जो है वो बिरसा मुंडा से संबंधित है। बिरसा मुंडा ने मुंडा विद्रोह किया, उसको उलगुलान के नाम से भी जाना जाता है। उलगुलान विद्रोह जब तीव्र गति पकड़ा, ये समय था 25 दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी। पच्चीस दिसंबर अठारह सौ निन्यानवे को विद्रोह जो था वो अलग अलग क्षेत्रों में काफ़ी तीव्र हो गया, जिसमें कि रांची और खूंटी का भी क्षेत्र आता है। अलग अलग जगह पर आगजनी हुई, कई मिशनों पर हमला किया गया, अंग्रेज़ों को के खिलाफ ये विद्रोह छेड़ दिया गया था और तीव्र गति होने के कारण अंग्रेज़ों का भी जो दमन चक्र था वो भी तीव्र हो गया था। और जनवरी माह में जब विद्रोही डोमरी बुरु स्थान पर इकट्ठे हो रहे थे तो अंग्रेज़ों ने अपना दमन चक्र चलाया और नौ जन नौ जनवरी को अंग्रेज अधिकारी स्ट्रेट फील्ड ने गोलीबारी कर दी भीड़ पे, जिसमें कि लगभग 200 व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी, जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही शामिल थे।
और 300 लोगों को बंधक बना लिया गया था, ये बंदी बना लिया गया और कुछ लोगों ने आत्मसमर्पण भी किया आगे आने वाले समय में। फिर बिरसा मुंडा को भी कुछ माह के बाद उनको जेल हो गया, जहाँ पर उन्नीस सौ ईस्वी में नौ जून उन्नीस सौ ईस्वी को उनकी हैजे के कारण ही जेल में मृत्यु हो गई। ऐसा और कारण बताया गया था कि हैजे के कारण उनकी जेल में मृत्यु हो गई थी। तो ये आज का दूसरा प्रश्न, मुझे उम्मीद है कि कुछ रिवीजन भी आपका होता चलेगा। अगला प्रश्न हम लेते हैं। अगला प्रश्न है, एक लड़के की शादी दूसरे परिवार की लड़की से और दूसरे परिवार की लड़के की शादी आ, मतलब फिर से मैं इसको रीड कर देती हूँ, देखिए क्या है अगला प्रश्न कि एक लड़के की शादी दूसरे परिवार की लड़की से और दूसरे परिवार की लड़की की शादी पहले परिवार के लड़के से संपन्न हो तो उसे किस विवाह के नाम से जाना जाता है? तो झारखंड में विभिन्न प्रकार की जनजातियाँ निवास करती हैं और सब में शादी विवाह के अलग अलग परंपराएँ, रस्म हैं, उनके नाम भी अलग अलग हैं, तरीके अलग अलग हैं। तो यहाँ उसी नाम से ये प्रश्न बना हुआ है और ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए है कि जो ऑप्शन नंबर ए है हरण विवाह, ऑप्शन नंबर बी है हट विवाह, ऑप्शन नंबर सी है पलायन विवाह और ऑप्शन नंबर डी है गोलाट गोलाट विवाह। तो यहाँ बताना है कि निम्न में से वो कौन सा विवाह है जिसमें कि एक लड़के की शादी दूसरे परिवार की लड़की से और दूसरे परिवार की लड़की की शादी एक पहले परिवार के लड़के से संपन्न होता है। तो उस विवाह को गोलट विवाह कहते हैं, ठीक है ना। उस विवाह को क्या कहेंगे? उस विवाह को गोलट विवाह और कहीं कहीं पर विनिमय विवाह भी मिलेगा आपको। तो विनिमय विवाह और गोलट विवाह दोनों एक ही होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो इसका आंसर हो जाएगा गोलट विवाह। इसमें क्या होता है कि एक भाई की शादी दूसरे परिवार की बहन से और उस परिवार की शादी दूसरे परिवार के वैसे ही संबंध से हो जाती है। इस विवाह को गोलट विवाह कहते हैं। अन्य विवाह भी प्रचलित है झारखंड में, जिसमें कि हरण विवाह, हट विवाह, पलायन विवाह तो और ये सभी सेवा विवाह और क्रय विवाह, ये सभी विवाह जो हैं वो प्रचलित हैं गोलट विवाह के साथ साथ। जिसमें कि हरण विवाह क्या कहलाता है ये मैं आपको क्लियर कर दूं। देखिए, हरण विवाह में क्या होता है कि कन्या का अपहरण कर लिया जाता है। जब विवाह अपहरण करके उनसे विवाह किया जाता है तो यह विवाह अपहरण विवाह कहलाता है। यह हरण हाट या बाजार या मेला आदि किसी भी स्थान से लड़की पसंद होने के बाद किया जाना होता है और वस्तुतः यह प्रेम विवाह ही होता है। यह प्रथा खड़िया, बिरहोर, मुंडा, सौरिया, पहाड़िया इन सभी जनजातियों में प्रचलित है। ये हरण विवाह हो गया। अगला है हट विवाह। हट विवाह क्या होता है कि इस विवाह में उभय पक्षी प्रेम होना ज़रूरी है। अगर लड़की को कोई लड़का पसंद आ गया तो वह बगैर किसी से विचार विमर्श किए स्वयं उसके घर जाकर रहने लगती है, जबरन रहने लगती है। ऐसे में संभव है कि लड़के के जो माता पिता हैं उसे अपना लें, फिर उसे काफ़ी अपमानित भी करें, मतलब या तो अपना लेगा नहीं तो अपमानित करेगा।
तब भी अगर वह लड़की नहीं हटती है तो माँ बाप उनका विवाह कर देते हैं। मुंडा, हो, खड़िया, बिरहोर आदि में ये प्रथा काफ़ी प्रचलित है। नेक्स्ट है पलायन विवाह। इसमें क्या होता है? पलायन विवाह में होता है कि जब युवक युवती विवाह करना चाहते हैं और माता पिता की अनुमति नहीं मिलती है तो ऐसे में एक साथ वो कहीं भाग जाते हैं। ऐसे में या तो दोनों के रिश्तेदार उन्हें बुलाते हैं अथवा बाद में वे स्वयं चले आते हैं। मुंडा, खड़िया, बिरहोर आदि में ये प्रथा जो है वो काफ़ी प्रचलित है। तो ये आपका विवाह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हो गया। और एक चीज़ और है, इसमें आपने अन्य विवाह के बारे में भी डिटेल में जाना। मैं कोशिश करूँगी कि विवाह से संबंधित अलग, एक अलग से ही वीडियो बनाऊँ, जिसमें झारखंड के विभिन्न विवाह के जो जितनी जितनी भी पद्धति प्रचलित है उन सभी के बारे में थोड़ा डिटेल में और और भी ज़्यादा प्रश्न लेकर के आऊँ। लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा वो त्यौहार देवी भूत की पूजा है यह बारह वर्षों में एक बार मनाया जाता है। पूरे गांव के लोग मिलकर के काड़ा की बलि देते हैं। गांव का भूइहर दास बलि को चढ़ाता है। तो ये इस त्यौहार का नाम क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए है देशावली, ऑप्शन नंबर बी है जनी शिकार, ऑप्शन नंबर सी है दोनों और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ये बताना है कि वो कौन सा त्यौहार है जिसमें जो बारह वर्षों में एक बार होता है और इसमें काड़े की बलि दी जाती है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा देशावली। झारखंड में कुछ ऐसे भी त्यौहार प्रचलित हैं जो बारह वर्षों में एक बार आते हैं, उसमें देशावली भी है और जनी शिकार भी है, लेकिन दोनों के मनाने के तरीके अलग हैं। इसमें जिसमें काड़े की बलि दी जाती है और वही है दाल के द्वारा इस काड़े की बलि को दी जाती है, तो ये त्यौहार है देशावली। आंसर क्या होगा? देशावली। लेकिन जो जनी शिकार है उसमें क्या होता है कि जनी शिकार में महिलाएं जो हैं वो पुरुष का वेश धारण करके और शिकार करने निकलती हैं और यह भी त्यौहार जो है वो बारह वर्ष में एक बार मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि खद्दी नृत्य किस जनजाति में प्रचलित है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए है उरांव, ऑप्शन नंबर बी है संथाल, ऑप्शन नंबर सी है हो, ऑप्शन नंबर डी है असुर। तो जो खद्दी नृत्य है वो प्रचलित है उरांव जनजाति में। किसमें प्रचलित है? तो उरांव जनजाति में खद्दी नृत्य जो है वो काफ़ी प्रचलित है। अब अगला प्रश्न हम लोग लेते हैं, लोक नृत्य छऊ एक, एक, एक विशिष्ट पहचान बन गई है झारखंड। झारखंड में सरायकेला खरसावां इसका गढ़ माना जाता है। इस नृत्य में नर्तक अपने आंतरिक भावनाओं एवं विषय वस्तु को शरीर के आरोह अवरोह, मोड़ तोड़, संचालन और गत्यात्मक संकेतों के द्वारा व्यक्त किया जाता है। इस नृत्य को यूनेस्को ने वीरस्त नृत्य का दर्जा दिया है। तो किस वर्ष दिया है इसको ये दर्जा मिला है? तो 2010 ईस्वी में। यहाँ ऑप्शन क्या क्या है? ऑप्शन नंबर ए है दो हज़ार छः सी दो हज़ार छः, ऑप्शन नंबर बी है 2009, ऑप्शन नंबर सी है 2010, ऑप्शन नंबर डी है 2012। आंसर इसका क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी 2010 होगा, ठीक है ना। तो अगला ये छऊ नृत्य जो है, थोड़ा हम लोग इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल हम लोग जान लें। सब ये अब प्रश्न में ही ये डाला गया है कि सरायकेला खरसावां में ये काफ़ी प्रसिद्ध है झारखंड में, और सरायकेला राज घराना जो है वहीं से ये काफ़ी प्रचलित हुआ। वहाँ के एक राजा थे सुधेंदु नारायण सिंह, उन्होंने 1938 ईस्वी में इसको विश्व स्तर पर प्रस्तुत करवाया था छऊ नृत्य को, और पहली बार विदेशों में इसका प्रदर्शन किया गया था 1938 ईस्वी में। और किसने करवाया था? तो राजकुमार सुधेंदु नारायण सिंह ने करवाया था। और यह पुरुष प्रधान नृत्य है, इसमें वीर रस की प्रधानता होती है। छऊ नृत्य से बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो अक्सर पूछे जाते हैं। अब अगला प्रश्न लेते हैं कि गोंड की अर्थव्यवस्था मुख्यतः खेती और मजदूरी पर टिकी हुई है। पहले स्थानांतरित खेती करते थे, जिसको ये क्या कहते थे? तो ऑप्शन नंबर ए है दीपा, ऑप्शन नंबर बी है बेवार, ऑप्शन नंबर सी है दोनों, और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा दोनों। खोड़ जनजाति जो है उनके अर्थव्यवस्था खेती और मजदूरी पर टिकी हुई है, और इनमें स्थानांतरित कृषि भी प्रचलित थी, और ये लोग अपने स्थानांतरित कृषि को दीपा या बेवो बेवार के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि दीपा और बेवार दोनों ही स्थानांतरित कृषि का एक रूप है। अगला प्रश्न है कि डैश एक नितांत ही व्यक्ति वयस्क नाटक है जिसमें गिने चुने वयस्क ही शामिल होते हैं। इसका मंचन सार्वजनिक रूप से नहीं किया जाता है। इस नाटक की भावभंगिमाएँ, नृत्य मुद्राएं अत्यंत आकर्षक होती हैं। तो ये कौन सा नाटक है? तो ऑप्शन नंबर ए है जट जाटिन, ऑप्शन नंबर डी है डोमकच, ऑप्शन नंबर सी है भकुली बंका, और ऑप्शन नंबर डी है समा चकेवा। तो इसका आंसर हो जाएगा डोमकच। डोमकच एक ऐसा नाटक है जो सार्वजनिक रूप से नहीं किया जाता है। जब लड़के की बारात चली जाती है तो घर में जब महिलाएँ रहती हैं तो महिलाओं के द्वारा इस नृत्य को, और ये नृत्य भी है, नाटक भी है, तो ये नाटक को प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें महिलाएँ ही सभी पात्र का रोल करती हैं और पुरुष इसको नहीं देखते हैं, और काफ़ी रोचक ये नाटक होता है। अगला प्रश्न है कि नाट्यांचल तथा सम्राट नाट्य स्थान संस्थान जो है वो किस जिले में स्थित है? तो यहाँ option number A Hazaribagh, option number B Palamu, option number C Ranchi, option number D है पश्चिमी सिंहभूम। तो नाट्यांचल तथा नाट्य सम्राट जो संस्थान है वो हजारीबाग में स्थित है।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस चित्रकारी चित्रकारी को स्क्रॉल पेंटिंग के नाम के मतलब नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पाइतकर। ऑप्शन है यहाँ कोहबर, कॉम्बकट, सोहराई और पाइतकर। तो आंसर क्या होगा इसका? पाइतकर। कोहबर चित्रकारी जो है ये महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला काफ़ी प्रचलित चित्रकारी है। अक्सर शादी विवाह में इस तरह की, की पेंटिंग बनाई जाती है। कॉम्ब कट भी एक चित्रकारी है। कॉम्ब कट जो चित्रकारी है इसमें क्या होता है कि दीवार पर सबसे पहले डार्क कलर एक का लेप चढ़ाया जाता है, फिर उसके बाद लाइट कलर का एक लेप चढ़ाया जाता है। और जब लाइट कलर का लेप चढ़ाया जाता है, जब वो गीला रहता है तो कंघी की मदद से उस पर ज्यामितीय आकार या किसी तरह के आकार को खींचा जाता है, जिसमें पशु पक्षी और प्राकृतिक से संबंधित चित्र जो है उकेरे जाते हैं। काफ़ी बहुत ही खूबसूरत ये चित्रकारी होता है कॉम्ब कट, और यहाँ से भी प्रश्न कई प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो इस यहाँ प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित में से किस चित्रकारी का को स्क्रॉल पेंटिंग भी कहा जाता है, तो ये हो गया पाइतकर। अगला प्रश्न है कि विचार करें, इसमें विचार करना है कि मांदर पार्श्वमुखी वाद्य है, केंद्रीय वाद्य को झारखंड वायलिन के नाम से जाना जाता है और केंद्रीय एवं भुआंग संथालों का प्रिय वाद्य है। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा इसमें कथन सत्य है ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कि एक और तीन, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है एक और दो, ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है दो और तीन, ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है इसमें से सभी। इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इनमें से सभी। तो कैसे ये देखिए, मांदर जो होता है वो पार्श्वमुखी वाद्य है और मांदर झारखंड का सबसे लोकप्रिय और प्राचीन वाद्य है। नेक्स्ट जो और ये ऑप्शन दिया हुआ है कि केंद्रीय वाद्य को झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है, तो सही बात है। केंद्रीय केंद्रीय जो वाद्य है इसको झारखंड के वायलिन के नाम से जाना जाता है और झारखंड में विभिन्न जनजातियों में ये केंद्रीय वाद्य काफ़ी प्रचलित है, प्रिय वाद्य है जनजातियों की। नेक्स्ट है केंद्रीय और भुआंग संथालों का प्रिय वाद्य है, तो ये सही बात है कि उनके प्रिय वाद्य हैं, तो तीनों कथन ही सही हैं। तो आज के क्लास में आपने जाना कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर को जो झारखंड की कला और संस्कृति और विभिन्न विद्रोह से संबंधित है, और मैंने आज थोड़ा सा नई टेक्नोलॉजी से पढ़ाया था। यदि कहीं कोई त्रुटि रह गई हो तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगी। अगर आपको इसके पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगी और वहाँ पर आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। और प्रयास करूँगी इस तरीके के वीडियो में थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट लेकर आऊँ, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी के आधार पर मैं पहला वीडियो बना रही हूँ और इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी ताकि और भी अच्छे से इसमें माहिर हो जाऊँ। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।